जय हिंद, जय भारत साथियों, मैं हूं अजीत फौजी सुंगरपुरिया। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Om sports academy Tosham. दोस्तों, जो भी मेरे भाई फौजी भाई हैं, रिटायर हो चुके हैं, जो Maratha light infantry regimental centre Belgaum से और जो भी टीए से रिटायरमेंट हैं, वो पर्सन यहाँ पर फौजी भाइयों के लिए भर्ती है डीएससी के लिए। DSC recruitment रैली है और ये rally Maratha light infantry regimental centre Belgaum करेगा। ये जो भर्ती है तेरह और चौदह सितंबर को की जाएगी। यहाँ पर भर्ती सोल्जर जीडी और सोल्जर क्लर्क के लिए की जाएगी। जो भी एक्स सर्विसमैन हैं, चाहे वो टीए से हैं, चाहे वो मराठा लाई से हैं, इनके लिए भर्ती निकल कर सामने आई है। अभी आपको बता दें, जो भी मेरे भाई इसके लिए कुछ शर्तें हैं वो ध्यान दें कि यहाँ पर या तो Maratha light infantry regimental centre Belgaum से रिटायरमेंट हो, चाहे वो क्लर्क से हो, चाहे जीडी से, जो डीएससी ज्वाइन करना चाहते हैं, या फिर टीए से जो भी रिटायरमेंट हैं, जो टेरिटोरियल आर्मी होती है, प्रादेशिक सेना, वहाँ से रिटायरमेंट हैं, तो वो भी यहाँ पर भर्ती देख सकते हैं डीएससी की। ये भर्ती जो मराठा लाइट सेंटर करेगा बेलगांव, यहाँ पर इसके लिए शर्तें हैं, जो आपका करेक्टर है वो एग्जाम्पलरी हो या वेरी गुड के लिए असेसमेंट किया गया हो। एक चीज़ तो ध्यान देने वाली बात ये है दोस्तों। दूसरी बात इसके अंदर बताया गया है कि जो भी डी इसके अंदर है, जो मोर देन एंट्री है ना ड्यूरिंग द सर्विस, इसके अंदर कुछ धाराएं बताई गई, पुनिश्ड अंडर नहीं किया गया हो। इसके लिए सेक्शन चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस और इकतालीस दो के तहत कोई भी जो है ना पुनिशमेंट नहीं किया गया हो। उसके अलावा जो ब्लैक एंट्री जो एक्स्ट्रा गार्ड ड्यूटी के लिए ना की गई हो, सेक्शन अड़तालीस लास्ट फाइव ईयर, पाँच साल रिटायरमेंट से पहले जो गार्ड ड्यूटी के लिए ब्लैक एंट्री ना दिया गया हो या रेड एंट्री भी नहीं दी गई हो लास्ट थ्री ईयर के अंदर, जो कि फॉर्मर सर्विस है उसके दौरान थ्री रेड एंट्री नहीं होनी चाहिए। इस प्रकार से यहाँ कुछ शर्तें हैं जो देख सकते हैं। The candidate should complete the minimum five year colour service previously, पहले पाँच साल कलर सर्विस की हुई हो। उसके अलावा जो भी सेफ वन होना चाहिए, मेडिकल कैटेगरी वो है सेफ वन चाहिए यहाँ पर। तो जो भाई आ रहे हैं यहाँ भर्ती देखने डीएससी के लिए, उनके लिए कुछ शर्तें वो ज़रूर पढ़ लें। ये हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा पीडीएफ, तो इसका ध्यान दें। दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। काज ऑफ डिस्चार्ज इसमें मेंटेन किया गया हो। एजुकेशन आपकी पास होना चाहिए, नॉन मैट्रिक नहीं हो कोई भी। एज आपकी जीडी के लिए छियालीस साल है और क्लर्क के लिए अड़तालीस साल है। यहाँ पर बता रखी क्या डॉक्यूमेंट लेकर आने हैं वो भी बताया हुआ है। डिस्चार्ज बुक लेकर आएँ, सभी एजुकेशन सर्टिफिकेट लेकर आएँ, school leaving certificate, transfer certificate और जो कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल, सभी करेक्टर सर्टिफिकेट। यहाँ पर आर्मी ग्रुप इंश्योरेंस जो हमारा होता है वो भी लेकर आएँ।
उसके अलावा टू सेट जो फोटो स्टेट कॉपीज सभी अटेस्टेड डॉक्यूमेंट की बारह photo copies last photo passport size photo होनी चाहिए। वेरिफिकेशन होना चाहिए आपके सर्टिफिकेट सभी सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस आपकी पुलिस रिपोर्ट होनी चाहिए। इस प्रकार से जो भी कैंडिडेट यहाँ भर्ती देखने जा रहे हैं, यहाँ भर्ती दो ही ट्रेड की है, जनरल ड्यूटी और क्लर्क के लिए। तो सभी कैंडिडेट जीरो आठ सौ आवर सुबह तेरह सितंबर 2021 को पहुंच जाना। दोस्तों, ये जो भर्ती आपको बताई दी Maratha light infantry regimental centre Belgaum के द्वारा की जाएगी। ये डीएससी की भर्ती है। यहाँ पर फौजी भाइयों के लिए भर्ती है जो रिटायरमेंट हो गए हैं, चाहे वो टीए से हों या मराठा लाई से। जय हिंद, जय भारत।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।